नमस्कार, आप देख रहे हैं bhiwani halchal और मैं हूं आपके साथ खुशी। आइए नजर डालते हैं आज की बड़ी खबर पर।
Bhiwani सीआईए टू की एक बड़ी सफलता हम कह सकते हैं। लॉरेंस बिश्नोई गैंग के सदस्य या यूं कह सकते हैं जुड़ाव रखने वाले Bhiwani के गांव तिगड़ाना निवासी एक युवक को दबोचा गया है। ये नवी मुंबई पुलिस और Bhiwani सीआईए टू का ज्वाइंट ऑपरेशन था। ये क्या मामला था, किस प्रकार का था? फिलहाल जो हमें सू-, सूचना प्राप्त हुई है, सलमान खान फिल्म एक्टर जो हैं उनकी हत्या की साजिश के आरोप में ये युवक किसी न किसी रूप में जुड़ा हुआ था। हमारे साथ सीआईए टू के प्रभारी रविंद्र जी मौजूद हैं। सर, क्या मामला था, किस प्रकार का था, कहां से दबोचा गया और इसका कितना इसमें जुड़ाव हम कह सकते हैं?
नवी मुंबई में एक जगह है पनवेल सिटी, यहाँ पर पुलिस ने सुपरस्टार सलमान खान की हत्या के संदर्भ, हत्या की साजिश के संदर्भ में कुछ युवकों को गिरफ्तार किया था। और जब उनकी पूछताछ में हमारे यहाँ एक दीपक एलियस जॉन सन ऑफ हवा सिंह निवासी तिगड़ाना का नाम सामने आया था। इसके बारे में नवी मुंबई पुलिस के द्वारा हमारे उच्च अधिकारियों से संपर्क करके सहायता मांगी गई थी, जिसमें आज नवी मुंबई पुलिस और दिल, अ, सी टू के द्वारा ज्वाइंट ऑपरेशन किया गया है, जिसको Bhiwani शहर के पास से गिरफ्तार किया गया है। और इसका मोटे तौर पर पूछताछ में सामने आया कि जो इस हत्या की साजिश में शामिल युवक हैं उनसे ये जुड़ा हुआ है, जो लॉरेंस बिश्नोई गिरोह के सक्रिय मेंबर हैं।
दीप, दीपक उर्फ जोनी की जो हम बातचीत कर रहे हैं सर, ये कहाँ का ती-, निवासी, कहाँ का प्रॉपरली?
ये मूल निवासी तिगड़ाना का, लेकिन करीब 20 वर्ष से ये लड़का मुंबई में ही रहता है और वहीं पे काम करता है।
ये जो गिरोह के साथ किस रूप में जुड़ा हुआ था, क्या इसका तालमेल था, किस प्रकार का कोई अंदेशा फिलहाल प्रारंभिक रूप से हम पुलिस की मान के चलें?
डिटेल से तो इस बारे में मुंबई पुलिस ही बता सकती, लेकिन जो Bhiwani पुलिस के द्वारा फौरी पूछताछ की गई उसमें ये पाया गया कि जो इस हत्या के सामने साजिश में शामिल युवक हैं उनको जो भी पीछे रहकर मदद की जा सकती थी उस बारे में इसकी जिम्मेवारी दी गई थी।
पंद्रह से बीस साल मुंबई में रहता था। अभी Bhiwani हरियाणा की बात करें, तिगड़ाना की बात करें, कब आया हुआ था सर? किसके परिवार सहित रहता था, अकेला रहता था, शादीशुदा है या कोई क्रिमिनल रिकॉर्ड इसका कोई सामने आया है?
ये जो लड़का है दीपक, ये करीब 20 वर्ष से अपने परिवार सहित मुंबई रहता है और जब ये हत्या की साजिश की घटना के आसपास के दिन है, करीब 15 दिन से ये छिपने के लिए तिगड़ाना आया हुआ था और जो मुंबई पुलिस के द्वारा इस बारे में हमें सूचित किया गया था और इसलिए पकड़ा गया है। क्रिमिनल रिकॉर्ड इसका मुंबई पुलिस बता बता सकते हैं क्योंकि ये हमारे यहाँ लंबे समय से नहीं रह रहा।
ये गैंग का सदस्य किस रूप में जुड़ा हुआ है सर? कोई सूचना प्रारंभिक कह सकते हैं या अफवाह है लॉरेंस बिश्नोई गैंग का जैसा कि जुड़ाव माना जा रहा है?
जो Bhiwani पुलिस के द्वारा पूछताछ की गई उसमें ये सामने आया कि ये जो ग्रुप है लॉरेंस बिश्नोई ग्रुप के, उनसे जुड़ा हुआ है, कहीं ना कहीं उनके डायरेक्ट संपर्क में है और उनके दिशा निर्देश पर कार्य करता है।
तिगड़ाना में कोई आपने रिकॉर्ड किसी परिवार का खंगाला हो या कोई सीआईए टू ने कोई अलग से जांच की हो, नवी मुंबई पुलिस की ही जांच में हम शामिल थे, ऑपरेशन में थे, या हमारा भी कोई अलग से इनपुट हमने लिया हो?
हमें इस बारे में सूचना लगातार मिली हुई थी कि कुछ सक्रिय मेंबर है और इसके बारे में गांव में बतलाया गया था पुलिस के, मुंबई पुलिस से पहले भी कि एक लड़का है जो बाहर से आया हुआ है, जो पहले यहाँ नहीं रहता था। तो हमें उसकी पहले से ही रखी थी और जब उनके द्वारा सहायता मांगी गई तो हमारी सूचना कन्फर्म हो गई कि हाँ, ये लड़का वांछित है। जो गांव में हमारे सोर्सेज थे उन्होंने बताया था कि एक नया लड़का है गांव में आया हुआ जो नहीं रहता था। तो इस प्रकार जो सूचनाएं थी जो इकट्ठी करके तब ये रेड सक्सेस हो पाई है।
क्या दीपक के संपर्क में तिगड़ाना के या आसपास के भिवानी के और भी कुछ लोग शामिल हैं?
अभी इस बारे में स्पष्ट तौर पर कुछ नहीं कहा जा सकता, हम डिटेल वेरीफाई कर रहे हैं।
जी, जैसा कि अभी आप लोगों ने सुना, रविंद्र कुमार जी सीआईए टू प्रभारी, जो इन्होंने बताया कि दीपक उर्फ जोनी गांव तिगड़ाना निवासी है और ये पंद्रह से बीस साल से लगातार मुंबई में रहता है, परिवार सहित रहता है। पंद्रह बीस दिन पहले तिगड़ाना में ये छुपने के लिए शायद आया हुआ था। नवी मुंबई पुलिस और भिवानी सीआईए टू की संयुक्त ऑपरेशन में इसको दबोचा गया है, बड़ी सफलता है और आज नवी मुंबई पुलिस को दीपक उर्फ जो, जोनी को सौंप दिया गया है।
अब तक के लिए बस इतना ही, फिर होगी आपसे मुलाकात ऐसी एक और बड़ी खबर के साथ। तब तक के लिए नमस्कार और देखते रहिए bhiwani halchal।